लेटेस्ट और नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे दबाइए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
Welcome to knowledge hub. दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जो अठासी छियासी SSA RMSA में हमारे मुलाजिम भर्ती हुए थे, उनकी पे कैसे फिक्स करेंगे। तो हमें पता है फ्रेंड्स कि एक चार अठारह को उनकी क्लिक की ऑप्शन को कंसिडर किया गया, तो एक चार बीस को उनको जो रेगुलर फुल स्केल है वो दे दिया गया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे कि 2.59 और 2.25 में दोनों फैक्टर के साथ उनकी पे कितनी बनती है। तो करंट जितनी उनकी salary है उसका हम कंपैरिजन करेंगे 2.59 फैक्टर के साथ और 2.25 फैक्टर के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। Let's start. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जैसे कि हमने इंट्रोडक्शन में देखा कि इनकी ज्वाइनिंग डेट है एक चार दो हज़ार अठारह, बट रेगुलर ज्वाइनिंग डेट है एक चार दो हज़ार बीस। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं फैक्टर 2.25 के साथ। जैसे कि हमें पता है फ्रेंड्स कि अगर हम 2011 के जो री रिवीजन हुई थी उसको कंसिडर करते हैं तो हमें मिलता है 2.25 का फैक्टर। और अगर हम 2011 में जो स्केल री रिवाइज हुए थे उनको छोड़ देते हैं तो एज पर द रिकमेंडेशन तो उसके साथ मल्टीप्लाई फैक्टर होता है 2.59। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि 2011 के स्केल हम जो रिवाइज्ड हुए थे उनको कंसिडर करके कि हमारी salary कितनी बनती है। तो 2.25 का फैक्टर मानते हैं उसको हम। तो फ्रेंड्स, अगर हम देखें कि एक बारह दो हज़ार ग्यारह को जो master cader का स्केल था वो मिला था अठारह चार सौ पचास, तो उसके बेसिस पे इनकी एक चार बीस को जो स्केल हमने माना वो है दस तीन सौ चौंतीस आठ सौ पाँच हजार, जिसमें तेरह चार सौ पचास पे इन पे बैंड था और पाँच हजार ग्रेड पे अठारह चार सौ पचास था जो उनकी बेसिक मिनिमम salary है वो उनको मिली, जो रेगुलर स्केल में उनकी ज्वाइनिंग की डेट है उससे। तो फ्रेंड्स, एक चार बीस को जो उनकी बेसिक इनिशियल पे थी वो थी अठारह चार सौ पचास। तो अठारह चार सौ पचास को यहां हमने मल्टीप्लाई किया 2.25 के साथ। तो मल्टीप्लाई करने के बाद फ्रेंड्स हमारे पास आया इकतालीस हजार पांच सौ बारह रुपए पचास पैसे। तो इसका अगर हम राउंड ऑफ करते हैं तो इकतालीस पांच सौ बनता है। इकतालीस पांच सौ का राउंड ऑफ कर लिया। अब हम टेबल में देखेंगे कि उस पर्टिकुलर टेबल में जिसमें master cader डील करता है इकतालीस पांच सौ के नियर जो अप वैल्यू है वो क्या है, वो वैल्यू एक चार बीस को उनकी जो है वो न्यू बेसिक पे मानी जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास टेबल है, table number six point twenty one point three table three. तो इसमें जो master cader को एक एक दो हजार छह में फिफ्थ pay commission की रिकमेंडेशन का जो स्केल मिला था वो छत्तीस सौ ग्रेड पे का स्केल मिला था, जिसकी इनिशियल बेसिक पे थी चौदह चार सौ तीस। तो हमने फ्रेंड्स देखा कि 2.25 मल्टीप्लाई फैक्टर के साथ इकतालीस पाँच सौ जो है वो उनकी बेसिक पे हमें बनी। तो इकतालीस पाँच सौ के बराबर जो अपर लिमिट वाला वैल्यू है वो हम देखेंगे इस टेबल में। इस टेबल में हम नीचे चलेंगे तो फ्रेंड्स इकतालीस पाँच सौ के अपर लिमिट की जो वैल्यू आ रही है यहाँ पे आ रही है इकतालीस छह सौ। तो इसका मतलब हुआ एक चार दो हजार बीस को जो इनकी पे फिक्स हुई और टेबल के Level नंबर टेन पे, टेबल का ये Level नंबर टेन है, तो वो हुई इकतालीस हजार छह सौ। तो फ्रेंड्स आपने नेक्स्ट वैल्यू ये याद रखनी है बयालीस आठ सौ, क्योंकि इसके बाद इनका इंक्रीमेंट जो लगेगा वो एक चार दो हजार इक्कीस को लगेगा। तो एक चार दो हजार इक्कीस को इनकी जो salary होगी इंक्रीमेंट लग के बयालीस हजार आठ सौ। तो अब हम फिक्सेशन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हमने एक चार बीस को इनकी जो salary है इकतालीस छह सौ यहाँ पे फिक्स कर दी कि as per recommendation by the six pay commission. तो एक चार इक्कीस को जो इनकी salary है वो बयालीस आठ सौ हुई एक इंक्रीमेंट लगने के बाद। तो एक सात इक्कीस को जो salary इनकी फिक्स हो रही है वो हो रही है बयालीस आठ सौ। तो बयालीस आठ सौ ये आपने फ्रेंड्स याद रखना है। अब इसके बाद हम कंपैरिजन करेंगे। तो नेक्स्ट है जो हमारा फ्रेंड्स वो है 2.59 फैक्टर के साथ। 2.59 फैक्टर हमें पता है कब मिलेगा कि अगर हम 2011 के स्केल्स को छोड़ देते हैं। तो अब हम आ जाते हैं फिफ्थ pay commission पे चौदह चार सौ तीस पे। तो अगर हम चौदह चार सौ तीस को 2.59 फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है सैंतीस हजार तीन सौ तिहत्तर रुपए सात पैसे। तो इसका राउंड ऑफ होता है सैंतीस चार सौ। अब सैंतीस चार सौ की हम वैल्यू देखेंगे कि कौन सी नियरेस्ट वैल्यू फिक्स हो रही है टेबल में। तो ये हमारा टेबल है फ्रेंड्स, वही टेबल है हमारा छत्तीस सौ ग्रेड पे वाला चौदह चार सौ तीस। हमारी फ्रेंड्स जो वैल्यू निकली थी वो निकली थी सैंतीस चार सौ, multiply factor with the two point five nine, two point five nine. तो सैंतीस चार सौ के बाद ये स्टार्टिंग वैल्यू ही अठतीस एक सौ है। तो मिनिमम जो पे है इनकी जो फिक्स हो जाएगी वो अठतीस एक सौ, और एक इंक्रीमेंट लग के जो उनको एक चार दो हजार बीस को तो मिलेगी अठतीस एक सौ, और एक चार दो हजार इक्कीस को जब एनुअल इंक्रीमेंट लगेगा तो बन जाएगी उनतालीस दो सौ, ये इंक्रीमेंट लग के। तो अब देखते हैं फ्रेंड्स उधर हमारी फिक्सेशन कैसे होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक चार बीस को हमने टेबल के अकॉर्डिंग अठतीस एक सौ है इनकी salary, यहाँ 6 pay commission की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग लिख ली है। तो उसके बाद एक इंक्रीमेंट लगा उनतालीस दो सौ, तो एक सात इक्कीस को जो इनकी salary फिक्स होती है वो बनती है उनतालीस हजार दो सौ।
उनतालीस हजार दो सौ। ये बनती है 2.59 फैक्टर के साथ। और जो हमारा 2.25 फैक्टर के साथ हमने salary बनाई थी वो बनाई थी 42,800। तो इन दोनों सैलरीज का हम कंपैरिजन करेंगे फ्रेंड्स, जो हम करंट salary ले रहे हैं अभी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 1/4/2020 को इनको जो बेसिक पे मिली थी 18,450 मिली थी। उसके बाद 3% इंक्रीमेंट लग के इनकी जो 1/4/21 को बेसिक पे बन गई थी 19,010 बन गई थी। तो इन 19,010 के साथ हम निकाल रहे हैं 5% आई आर लगा दिया, तो ये हमारी एक्चुअल बेसिक पे बन गई। DA 148%, HRA 10%, rural area allowance 6%, FMA 500 और मोबाइल अलाउंस 250। तो इससे जो ग्रॉस बन रही है वो बन रही है 53,446 रुपए। अब 2.2 फैक्टर के साथ फ्रेंड्स हमने देखा था कि 42,800 बन रही थी। 42,800 पे सभी अलाउंसेज लगा लिए हमने, DA 17%, HRA 8%, rural area allowance 5%, 500 FMA और 250 हमारा मोबाइल अलाउंस। उसके साथ हमारी ग्रॉस बनती है 56,390 रुपए। और 2.59 फैक्टर के साथ अगर हम 2011 के जो बेनिफिट है वो छोड़ देते हैं तो उसके साथ 39,200 हमारी न्यू बेसिक बन रही थी 1/4/21 को, तो 1/7/21 को भी इतनी बनी। तो उसके बेसिस पे सारे अलाउंसेस जो हमारे लगा के वो हमारी salary बन रही है 51,710। तो फ्रेंड्स आप इन तीनों वैल्यूज का, इन तीनों वैल्यूज का कंपैरिजन करके देख सकते हो कि आपकी जो salary है वो कितनी बन रही है, कितनी बढ़ रही है या कितनी घट रही है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you very much friends.